नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं BHU Pathshala, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बहुत ही डिमांडिंग वीडियो था और कई बार मैं अपने अलग अलग वीडियो में बात बता चुका था कि आपको मैं एक वीडियो दूंगा जिसमें ये बताऊंगा सीयूईटी का जो फॉर्म आ चुका है उसका step by step process क्या है। साथ साथ इस वीडियो में आपको ये भी बताऊंगा कि आपको कौन सी यूनिवर्सिटी में फॉर्म फिलअप करना है और किस कोर्स में फिलअप करना है। चूँकि ये कॉमन पेपर होने जा रहा है तो आपको ऐसी बहुत सारी बातें बतानी पड़ेंगी जो आपको कतई नहीं पता होगा और मुझे लग रहा है बहुत समझदार लोगों को भी नहीं पता होगा। और एक बारहवीं के बच्चे से तो मैं यही उम्मीद कर सकता हूँ कि भाई आप लोग तो बड़े ही अभी मतलब एक अभी स्टार्टिंग फेज के हो, अभी कुछ उतना नॉलेज नहीं है। वो ज़माना था जब BHU का फॉर्म आया और बस साइबर वाले के पास फोटो ले गए, सिग्नेचर दिए और फॉर्म फिलअप हो गया, पाँच सौ रुपये थमा दिए। लेकिन अभी मामला वैसा नहीं है। तो स्क्रीन पे आप जो एक इंटरफेस आपको दिख रहा है डैशबोर्ड, ये है आपकी ऑफिशियल वेबसाइट C U T Samarth dot A C dot in का। मैं एक बार फिर से पूरा प्रोसेस ओपन करके दिखाता हूँ, ठीक है, जिससे कि आप क्लियर समझ सको। देखो ये है गूगल, सब इससे वाकिफ हो गए, हर कोई जान चुका है गूगल को, किसी का दोस्त है, किसी का यार है, किसी का मित्र है। हम लोग सबसे ऊपर वाला क्लिक करेंगे, मैं एक बार क्लियर करके दिखाता हूँ। देखो ये C U T Samarth dot A C dot in मैंने क्लिक करा, ये या गलत क्लिक हो गया ना, बैक कर लेता हूँ, ये ऊपर वाला, ठीक है, ये देखो ओपन हो गया। इस तरीके से आपको भी ये दिखेगा, ठीक है। क्या दिख रहा है, सी यू टी यू जी दो हज़ार बाईस ना, तो मुझे भी यही ओपन करना है, ठीक है। मैंने इसको ओपन करा। अब ये देखो जो इंटरफेस दिख रहा है, फिर से वही जहां से हम लोगों ने इस वीडियो को स्टार्ट करा था। डन। अब यहाँ पे कॉर्नर पे देखो क्या लिखा हुआ है, साइन इन और रजिस्टर दिख रहा है। ये देखो मैं जूम करके दिखाता हूँ आपको, समझ में आ रहा है। और ध्यान देना, इस वीडियो को देखने के बाद ही अपने साइबर वाले भैया के पास जाना। अगर घर पे लैपटॉप है तो इस वीडियो को देखने के बाद घर से भी फिलअप कर सकते हो फॉर्म। अब हम लोग क्या करेंगे, चूंकि न्यू रजिस्ट्रेशन हम लोग का होने जा रहा है, अभी हमें कुछ भी नहीं पता है, तो हम लोग रजिस्ट्रेशन पे जाएंगे। जिन लोगों ने रजिस्ट्रेशन का एक भी स्टेप पूरा कर लिया है या पूरा कंप्लीट कर लिया, उनको साइन इन पे जाना है। लेकिन अभी आप फ्रेशर हो तो हम लोग रजिस्टर पे जाएंगे। जैसे ही आप रजिस्टर पे जाते हो, इस तरीके से एक इंटरफेस ओपन होगा जिस पे लिखा हुआ है डाउनलोड इन्फॉर्मेशन बुलेटिन। वहां से आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हो, पूरा इतिहास दिया हुआ है, सीयूटी कैसे पैदा हुआ, कैसे बड़ा हुआ और कैसे आज वो लोगों को परेशान कर रहा है। अब लेकिन हम लोग इसको नीचे देखो जाके देखेंगे तो पहला स्टेप जो है वो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म का, सेकंड जो है वो है एप्लीकेशन फॉर्म का, और थर्ड और लास्ट जो है वो आपका फीस पेमेंट का। ये एक मोटी मोटा चीज है जो आपको टाइम है तो पढ़ लेना, बाकी आप मेरा वीडियो देख रहे हो तो मैंने ऑलरेडी पढ़ रखी है, तो मैं आपको सीधे रास्ता दिखाऊंगा, ठीक है। तो मैं आ गया लास्ट वाले पोर्शन पे, इस पे, और मैंने कर दिया यहाँ पे क्लिक here to proceed, दिखाई दे रहा है ये वाला हरे कलर का, बस मैंने इस पे क्लिक करा।
अब एक नया डैशबोर्ड ओपन हो गया जो कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। लो मैं क्लियर भी कर दे रहा हूं, देखो ये, ठीक है, जिसमें देखो यहाँ पे तीनों पॉइंट दिया भी हुआ है। देख रहे हो ये तीनों पॉइंट क्या क्या दिया हुआ है, apply for online registration, fill online form, apply examination fee. ये आपका पहला सफलता का पहला फॉर्म है। सीयूईटी का अगर कंपटीशन ब्रेक करना है तो ये सही सही भरना पड़ेगा। ध्यान देना, फॉर्म फिलअप करने से पहले आपके हाथ में आपका दसवीं का ऐतिहासिक सर्टिफिकेट आपके हाथ में होना चाहिए, अदरवाइज मामला बिगड़ जाए, क्योंकि जो भी डिटेल भरना है वो आपके दसवीं के ही सर्टिफिकेट से होगा। अब हम जाते हैं, यहाँ पे आपको अपना प्यारा सा नाम लिखना है, उसके नीचे अपने पापा का नाम लिखना है और उसके नीचे अपने मामा का नाम लिखना है। उसके बाद गार्जियन नेम में अपनी बड़ी बहन, अपने भाई का भी नाम लिख सकते हो, फिर से अपने पापा का ही नाम लिख सकते हो, फिर से अपने मम्मी, दादा, दादी, किसी का भी नाम लिख सकते हो जो इस दुनिया में अवेलेबल है। और ध्यान रखिएगा कि नहीं भी लिख सकते हो। फिर हम लोग चलते हैं डेट ऑफ बर्थ पे, जो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो डेट ऑफ बर्थ में ध्यान देना कि दसवीं का सर्टिफिकेट देखो कब पैदा हुए थे, वहां पे लिखा होगा, भूल गए होगे, या किसी अपने इष्ट मित्र को कॉल करके पूछो भाई मेरा बर्थडे कब है, वो बता देगा। शायद वो गलत बताए तो दसवीं से ही लिखना, ठीक है, लेकिन सही लिखना, बाद में इसमें कोई बदलाव नहीं होगा। हाँ, लेकिन संविधान में हो सकता है। जेंडर की बात करें, यहाँ पे आपको ये लिखना है भाई आप क्या लड़का हो लड़की हो, बड़े ही प्यार से यहाँ सेलेक्ट करोगे अपने आप ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। थर्ड जेंडर का भी ऑप्शन है, कीप इन माइंड, आप जिस जेंडर में आते हो वही फिलअप करिएगा, ठीक है। अच्छा, यहाँ भी मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ, लड़का लड़की थर्ड जेंडर, ध्यान देना, पूछ लेना घर में मैं क्या हूँ, बहुत आसान भाषा में लोग समझा देंगे। नेशनैलिटी, आप हिंदू इंडियन हो, दूसरे देश से आते हो, फॉरेन आते हो, ये बड़े ही आसान भाषा में मुझे लग रहा है मेरे वीडियोज आसपास के तीन देश के लोग के देख, देखते हैं, कजाकिस्तान के लोग देखते हैं, नेपाल के देखते हैं, और एक हमारा देश भारत है वो लोग भी देखते हैं, तो इंडियन लिख देना यहाँ पे, ठीक है। और इसी पे आप बोलिएगा हर हर महादेव। देखो यहाँ पे मामला थोड़ा सा फंसेगा। Identity type, PAN card, school ID, passport, ठीक है। अच्छा, बहुत लोग पास पासपोर्ट होगा तो एक काम करना, पासपोर्ट मत फिलअप करना क्योंकि नहीं होगा ना। फिर इसके बाद है राशन कार्ड भी, देखो आजकल राशन कार्ड भी आ गया, लेकिन बहुत सारे बच्चों के पास इसमें से कोई आईडी नहीं होगी। आप बड़े ही प्यार से other valid government identity with photograph ये क्लिक कर, ये क्लिक करना। ये क्लिक करने का मतलब ये है कि अब आप यहाँ पे अपना आधार कार्ड नंबर डाल सकते हो, ठीक है। अब मेरे को कमेंट करके बताना कि आधार कार्ड में कुल कितने अंक होते हैं। मुझे आधार कार्ड अपना याद है, आप लोग भी याद कर लीजिए। वैसे आधार कार्ड आप लोग आपका अभी नेशनल वैलिड डॉक्यूमेंट में नहीं आता है, लेकिन यहाँ पे Aadhaar card other government valid identity card में डाल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आधार कार्ड डाल देना और लोगों के पास अवेलेबल भी होगा जनरली, अदरवाइज पैन कार्ड तो आपको मैंने दिखाई दिया है। फिर यहाँ पे एड्रेस पे आते हैं।
एड्रेस में सबसे पहला जो कॉलम है वहां पे आपको डालना डालना है कि आपका बिल्डिंग नंबर या होम नंबर क्या है। जैसे मेरा 200 है तो 200 डाल दे, सॉरी अपना डालना, मेरा मत डालना। सब लोकेलिटी एंड लोकेलिटी, बहुत सारे लोगों का यहाँ पे तो कंफ्यूजन होगा, सर मेरा लोकेलिटी और सब लोकेलिटी एक ही है। जैसे मान लो मेरा लंका है, मेरा सब लोकेलिटी भी लंका होगा और प्लेस भी लोकेलिटी में लंका ही होगा। तो आप लोग अपना देख लेना, आराम से घर में पूछ के देख लेना कि क्या भरना है। इसमें कुछ गलती वैसा सर्वमानित गलती है, इसमें गलती ना करो हो जाए तो भी दिक्कत नहीं है, लेकिन एड्रेस में गलती क्या करोगे भाई, वो तो सबको पता ही होता है। कंट्री चूज कर लेना, ध्यान देना कि पाकिस्तान मत भरना, अगर हो गए तो भर देना, मुझे लग रहा है इंडियन ही लोग देख रहे होंगे तो इंडिया लिखना। फिर इसके बाद पिन कोड डाल देना, जो आपका छह अंक का पिन कोड होता है। ईमेल एड्रेस डाल देना, कंफर्म मेल एड्रेस डाल देना, मोबाइल नंबर डाल देना, अपना मोबाइल नंबर डालना, उनका नंबर मत डाल देना, नहीं तो फिर गलत जगह कॉल चला जाएगा। कंफर्म मोबाइल नंबर में फिर से उसी नंबर को डालना, अल्टरनेट कंटेंट नंबर नंबर किसका नंबर डालना है, अल्टरनेट में डालना है अपने पापा या मम्मी का, ठीक है, क्योंकि उनका नंबर हमेशा रिसीव हो जाता है। अब डरना नहीं कि हाँ उनको कॉल चला जाएगा गलत कुछ काम करने पे, आराम से उन्हीं का डालना, अभी स्टार्टिंग फेज है। और मेरे मित्रों, अगर आपका एड्रेस फिर से वही रिपीट हो रहा है, यानी आप दो जगह, जैसे होता है कई बार फादर अलग जगह ड्यूटी करते हैं और उनका परमानेंट एड्रेस कहीं और होता है, तो ऐसे में मामला बिगड़ जाता है। तो आपको ऊपर अपना एक एड्रेस डालना है जो आपका परमानेंट, देखो लिखा हुआ है ना प्रेजेंट एड्रेस, और दूसरा आपका जो अभी जहां रह रहे हो। अगर सेम है तो बस यहाँ पे क्लिक कर दोगे तो अपने आप डिटेल वही वाला ट्रांसफर हो जाएगा इसमें, ठीक है, और नहीं तो फिर यहाँ पे चेंज कर देना, ठीक है। उसके बाद पासवर्ड आपको क्रिएट करने के लिए बहुत ही एक जंग जिसको वर्ल्ड वार थ्री बोलते हैं वो लड़ना पड़ेगा, और उसमें आपको ध्यान देना पड़ेगा कि एट द रेट एक दो तीन चार पाँच ए बी सी डी सब कुछ लिखना है। बहुत आसान है ये, मुझे लग रहा है यहाँ पे देखो ये लाइन जो रेड वाली लिखी हुई है, ध्यान से पढ़ के अपना पासवर्ड क्रिएट कर सकते हो, ठीक है, जो कि मस्ट भी आठ से तेरह होना चाहिए, यानी छोटा नहीं होना चाहिए, आठ से तेरह, तेरह से बड़ा नहीं होना चाहिए और आठ से छोटा नहीं होना चाहिए। यहाँ पे एक बार पासवर्ड भरना, फिर उसका कंफर्म पासवर्ड डालना, फिर सिक्योरिटी क्वेश्चन, जैसे आपके बचपन के सबसे अच्छे मित्र का क्या नाम था, ऐसा कॉलम नहीं होगा तो देख लो क्या दिया है, which is your favourite book. अगर आपका मान लो चलो हैरी पॉटर फेवरेट बुक है तो आप आराम से यहाँ पे फेवरेट बुक लिख के और यहाँ पे उसका आंसर लिख देना, जो भी आपका हैरी पॉटर या जो भी है। चेंज भी कर सकते हो, आपका वेबसाइट बहुत सारा है, रेयरली विजिट वेबसाइट है, फिर फर्स्ट स्कूल नेम है, नेबर पेट नेम है, ठीक है, पड़ोसी का नाम भी दे रखा है, ठीक है। यहाँ पे देखो कैप्चा कोड, अब ये थोड़ा सा एक सिली बात हो जाता है, ये आपसे पूछ रहे हैं कंप्यूटर ही आपसे पूछ रहे हैं भाई आप कंप्यूटर तो नहीं हो, यानी रोबोट तो नहीं हो, तो यहाँ पे आपको कैप्चा कोड डालना रहता है। कैप्चा कोड आप देख लेना ध्यान से, बहुत सारे लोगों से कैप्चा कोड भी नहीं फिलअप होता है, ठीक है। तो कैप्चा कोड देखो इसमें क्या S F X T R A J, अच्छा ये ध्यान देना ये आपका बदल जाएगा, ये हर सेकंड बदल जाता है, जैसे रिफ्रेश करोगे कैप्चा कोड बदल जाएगा। फिर सबमिट करते ही आपका ये पहला फॉर्म फिलअप हो गया। अब हम लोग आएंगे सेकंड नंबर पे, ठीक है।
प्रयास करें।
हाँ देखिए अब यहाँ पे आप देख रहे होगे कि रजिस्ट्रेशन का वन कॉलम जो है, एक नंबर देख रहे हो यहाँ पे, ये देखो कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग आ रहे हैं सेकंड पे। यहाँ पे सेकंड वाला ऑरेंज इसलिए दिखा रहा है क्योंकि यहाँ पे सेकंड भी हम लोगों ने ओपन कर दिया है, ठीक है, ओपन कर दिया है। और आपको एक बात ध्यान देना पड़ेगा कि ये जो यहाँ पे मैंने जो स्टिकर लगा रखा है, एक्चुअली एक एप्लीकेशन नंबर जनरेट हो गया है, तो जिस बच्चे का है मैं हाइड कर रहा हूँ, आप लोग भी ध्यान देना, अपना एप्लीकेशन नंबर शेयर मत करना, किसी भी कीमत पे मत शेयर करना, ठीक है। और यहाँ पे एक बात मैं थोड़ा समझाना चाहूंगा कि आप जिस प्रोसेस से मैं समझा रहा था कि मतलब आगे प्रोसीड करा तो फिर आगे आ जाएगा एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने के लिए, इन केस आपने बस रजिस्ट्रेशन करके कोई काम आ गया छोड़ के जा रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं, आपके मोबाइल नंबर पे अब तक एप्लीकेशन नंबर आ चुका होगा। एनटीए के वेबसाइट के थ्रू आप देख मोबाइल चेक करना, वहां पे आ जाता है, रजिस्ट्रेशन करते ही एप्लीकेशन नंबर आ जाएगा और वो पासवर्ड जनरेट कर ही चुके हो आप तक, तो आराम से कभी भी दोबारा आप ऐसे आ जाना, फिर से यहां से ओपन करना इसको सीयूईटी रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन, ठीक है, देखो ये, ठीक है। और यहाँ पे जब कॉर्नर पे जहाँ पे स्टिकर लगा रखा है, जो मैं आपको स्टार्टिंग में दिखा रहा था कि यहाँ पे एक रजिस्ट्रेशन है और यहाँ पे साइन इन है, तो यहाँ पे जब आप साइन इन करोगे तो साइन इन करते ही आपसे फिर से एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड मांगेगा, जो कि हम लोगों ने क्या करा है पहले से ही जनरेट कर लिया है, याद है, तो हम लोगों ने जनरेट कर लिया है, तो हम लोग भाई इसको वो कर लेंगे। देखो साइन इन करा तो मेरा ये आ गया पासवर्ड, ओके डन। फिर से मैं कैप्चा कोड डाल रहा हूँ, ओके डन। क्या दिख गया क्या <laughs> यार? हाँ ये फिर से ओपन हो गया है, बस इसको नीचे ले जाना। यहाँ पे देखो कंटिन्यू एप्लीकेशन फॉर्म लिखा हुआ है, ठीक है, इसको हम लोग कर दिए कंटिन्यू एप्लीकेशन फॉर्म। अब यहाँ पे देखो कई सारे सब सेक्शन आ गए, जैसे आपसे आप, आप, आपसे पूछेगा personal details, educational details, university programme selection, test paper details, examination centre details, और फिर उसके बाद आपका अपलोड डिटेल्स और एक प्रीव्यू, यानी आपने जो पूरा सिक्स कंप्लीट करा है वो कैसा दिख रहा है लास्ट में, फिर आपका पेमेंट आ जाएगा, ठीक है। और हम लोग अब ऊपर करते हैं, देखते हैं क्या क्या। हम्म, जैसे कि अब देखो इनका फादर नेम, मदर नेम पूरा जो उन्होंने फिलअप करा है वो पूरा यहाँ पे दिख रहा है। मैं थोड़ा हाइड कर रहा हूँ, लेकिन बस इजीली आप लोग अपना फिलअप कर दें, इसमें कोई भी ऐसा चीज नहीं है, इसलिए मैं आपको समझा नहीं रहा हूँ, क्योंकि सब कुछ बहुत ईजी है, बस आपको फिलअप करते जहां पे ध्यान देने की बात होगी मैं समझा दूंगा। फिर मैं प्रोसीड टू नेक्स्ट सेक्शन कर दिया, मैं प्रोसीड कर दिया देखो नीचे जाने के बाद, ठीक है। अब हम लोग आ गए सेकंड वाले पे, किस पे आ गए हम लोग अब? अब हम लोग आ गए हैं एजुकेशनल डिटेल्स पे। अब एजुकेशनल डिटेल्स में जैसे आपसे क्या पूछेगा मैं आपको बता रहा हूँ, देखो जैसे आपसे पूछेगा दसवीं में कितना मार्क्स था, बारहवीं में कौन सा बोर्ड है, ये देखो स्क्रीन पे जा रहा है ना सब, यहाँ पे आराम से इसको फिलअप कर सकते हो, कोई इशू नहीं। बस स्कूल का नाम डालना है, पूरा परसेंटेज सीजीपीए में रहेगा तो उसे परसेंटेज में कन्वर्ट कर लेना। प्रोसीड टू नेक्स्ट सेक्शन में कर दिया, प्रोसीड कर दिया। अब हमसे क्या पूछ रहे हैं, पेपर टेस्ट डिटेल, ये आपको समझाना है मुझे, इसलिए मैं इस पर थोड़ा सा रुकूंगा, ठीक है। ये देखो जैसे कि अब यूनिवर्सिटी का सिलेक्शन, यहाँ पे अगर मैं इसको एडिट कर दूं, एक बार एक बार एडिट कर देता हूँ जिससे कि मैं आपको इजीली समझा सकूं। देखो मैंने एडिट कर दिया इसको, ठीक है।
अब यहाँ पे देखो ऊपर ही जब देखोगे तो यहाँ पे देखो मेरे को क्या दे रहा है एक कॉलम, यहाँ पे देख रहे हो ध्यान से, इसको पढ़ो क्या लिखा है, सेलेक्ट प्रोग्राम नेम और सेलेक्ट यूनिवर्सिटी नेम। अब आपको जैसे BHU में जाना है या AU में जाना है तो आप उसमें यूनिवर्सिटी कितना भी भर सकते हो, या ध्यान देना कि लिमिटेशन नहीं है, कोई पेमेंट नहीं लगेगा आपसे। और सेलेक्ट प्रोग्राम नेम में अपना जैसे BA, BCom जो भी आपको यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे जैसे यूनिवर्सिटी क्लिक करने के बाद पहले आएगा, मान लो मैंने आसाम यूनिवर्सिटी क्लिक कर लिया और फिर इसमें चलेगा, देखो यहाँ पे आ गया पूरा, देख रहे हो यहाँ पे ढेर सारा आ गया। तो बस क्लिक कर देना, फिर इसके बाद नीचे चले जाना और फिर उसके बाद इसको आ, कर दिया, ठीक है। उसके बाद मैं इसको क्या कर दिया, मैं प्रोसीड कर रहा हूँ आगे। देखो यहाँ पे हमेशा प्रोसीड बटन आता रहता है, प्रोसीड नेक्स्ट बटन, ठीक है। अब हमसे टेस्ट पेपर डिटेल, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इसको मैं देखो बार एडिट करके दिखाता हूँ। जैसे इन बच्चे ने फिलअप कर दिया ना था, देखो अब आपको इस तरीके का एक डैशबोर्ड आएगा जिसमें ऊपर उन्होंने बता रखा है कैसे चूज करना है। हम लोग सीधे इस पे चलते हैं, जैसे मैं आपको ऑलरेडी समझा दूं। अब यही है स्लॉट सिलेक्शन, जो जिसकी बात मैं कई बार कर चुका हूं अपने वीडियोज में। आपको ध्यान देना है यहाँ जो पेपर वो दो स्लॉट में होना है। पहला स्लॉट में आप एक लैंग्वेज ले सकते हो, दो ही डोमेन ले सकते हो, और जीटी आपका परमानेंट देख लेना कि अगर आप जिस कोर्स में जा रहे हो उसमें जीटी की रिक्वायरमेंट है कि नहीं। मेरा क्या सजेशन है कि हर एक बच्चा एक लैंग्वेज और जीटी जरूर देगा, जिससे कि आपके अलग अलग यूनिवर्सिटी में विंडो ओपन रहे। इन केस अगर आप, हो सकता है आप जा, जा रहे थे बीए बीएलएलबी करने और अब स्थिति इतनी बुरी हो गई कि आपका कहीं एडमिशन नहीं हो रहा, तो कोई बात नहीं भाई, आप बीए में काउंसलिंग करा लो। उसके लिए कम से कम अपना एक डोमेन जो है, यहाँ पे दो डोमेन जो है वो चूज करके रखना, ठीक है, हिस्ट्री का और आ, कोई भी डोमेन ले लो अपने, ये आपके अपने, जैसे कि मान लो बीएलएलबी करना है तो लीगल लेना पड़ेगा, बी जिसको बीकॉम करना है वो अकाउंट लेगा। लेकिन ध्यान देना कि अगर दो डोमेन के ऊपर अगर जा रहे हो तो फिर आपको सेकंड स्लॉट में भी आना पड़ेगा। सेकंड स्लॉट में पता है क्यों क्या रखा गया है, मतलब ये कि पेमेंट अब आपका डबल हो जाएगा। और इन्होंने इतना मजबूर करा है कि आपको सेकंड स्लॉट फिलअप करना ही पड़ेगा, क्योंकि मान लो किसी लड़के को अब जेएनयू से फॉरेन लैंग्वेज लेना है और BHU से उसको बीए करना है, तो BHU में हो सकता है उसको बस हिंदी या इंग्लिश चूज करके पेपर देना हो, क्योंकि यहाँ पे तो लैंग्वेज में फिक्स है, हिंदी इंग्लिश ही देना है। लेकिन जेएनयू के लिए अगर आपको फॉरेन लैंग्वेज करना है तो आपको वहाँ फॉरेन लैंग्वेज चूज करना पड़ेगा, तो फिर आप यहाँ पे फॉरेन लैंग्वेज चूज करोगे। फिर उसका दोस्तों आपको डोमेन भी चूज करना पड़े एक्स्ट्रा। तो ये इसलिए स्लॉट बनाया गया है, मतलब मैक्सिमम बच्चों को शायद सेकंड स्लॉट भरना पड़े। वैसे मेरी भी यही आपको एक सजेशन होगा कि आप लोग सेकंड स्लॉट में भी ज्यादा से ज्यादा डोमेन लेके अपना वैरायटी बढ़ा के रखना, गेट ओपन रखना, बाद में ऐसा ना हो। इसीलिए मैं इस वीडियो में आपको फोर्सली बोल रहा हूं कि आप लोग अपनी चीजों को बढ़ा के रखना। फिर यहाँ पे देखो क्लिक करना रहता है, ठीक है, ये जो मैं ब्लू, ठीक है, फिर सेव कर दोगे यहाँ पे, फिर ये आपका देखो टेस्ट डिटेल होगा। अब यहाँ पे आपको एग्जामिनेशन सेंटर फिलअप करना है, देखो एग्जामिनेशन सेंटर फिलअप हो गया।
ठीक है। अब यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर में देखो, इसमें एडिट करूंगा ना तो यहाँ पे आपसे एक बार मीडियम भी पूछेगा। ये मैं आपको वीडियो में शायद वो नहीं बताया था, अभी मैं कंफर्म कर दे रहा हूँ। मीडियम आपसे देखो यही पूछ ले रहा है, जो तेरह मीडियम की बात कर रहे थे वो लोग पेपर आपको तीन भाषा में देंगे, तेरह भाषा में, तो यहाँ पे ही वो चूज करना है। तो हो सकता है कि यहाँ पे चूज करने के बाद वहां पे फिर आपसे ना पूछा जाए कि आप किस लैंग्वेज में पेपर देना चाहते हो, ठीक है। और यहाँ पे फिर प्रेफरेंस सिटी में आपके पास लगभग चार प्रेफरेंस सिटीज दे रहे हैं लोग, स्टेट भी दे रहे हैं और सिटी भी दे रहे हैं। जैसे इन बच्चे ने पूरा का पूरा यूपी डाला है, आप लोग चाहो तो सैर करना चाहो तो कई यूनिवर्सिटी कई जगहों पे डाल दो, पेपर एक ही जगह दोगे, ध्यान देना नजदीक का डालना, परेशान नहीं होना। फिर सेव कर दिया, सेव करते ही एग्जामिनेशन सेंटर डिटेल्स के बाद आपका आता है अपलोड डिटेल। यही अपलोड डिटेल जो है जहां पे आपको क्या डालना है, प्रोसीड कर दिया, अब ओपन आ गया। ये देखो यहाँ पे आपको डालना है अपना फोटो। अब इस वीडियो में आपको ये मेंशन तो करा ही नहीं कि फोटो कैसा होना चाहिए, चाहे आप गोरे हो चाहे काले हो, चाहे आपका फोटो रंगीन है चाहे काला है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो आपके दोनों कान दिखने चाहिए, आपका नाक, आंख, कान, मुंह, सब जितनी भी चीजें होती हैं मुंह के ऊपर वो सब दिखना चाहिए। और उससे भी बड़ी बात, उसका जो बैकग्राउंड है वो आपका व्हाइट होना चाहिए। फोटो की साइज जो कि ऑलरेडी इन्होंने दे रखी है ten to two hundred K B, देखो यहाँ पे दे रखा है। उसी तरीके से सिग्नेचर का दे रखा है four K B to three thirty K B. ये आराम से आप लोग अपना फोटो लेना और इसको ऑनलाइन पे जाके गूगल पे सर्च करोगे हाउ कन्वर्ट साइज, अपने आप वहां से सर्च कन्वर्ट करके उसको डाउनलोड कर लेना, ठीक है। बहुत बहुत ईजी है, हार्ड नहीं है। यहाँ पे एक बात और ध्यान देना है कि मान लो अगर आप किसी भी आ, किसी स्पेसिफिक कैटेगरी से बिलोंग करते हो, जैसे आपको ईडब्ल्यूएस लगाना है या आप ओबीसी में आते हो या फिर आपके पास पीएच का डिग्री सॉरी सर्टिफिकेट है, तो ऐसे में वो आपको अभी यही सबमिट करना पड़ेगा। जैसे ही सेलेक्ट फाइल करते हो आपसे यहाँ पे पोर्टल ओपन होके आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ से आप जाके ओपन कर सकते हो। तो वो सर्टिफिकेट आपके पास अगर अवेलेबल है तो आप अपलोड करोगे। जैसे मान लो हमारे आ, आ, लड़का अगर पीएच है यानी फिजिकली हैंडीकैप्ड है तो वो अपना सर्टिफिकेट अपलोड करेगा, नहीं है तो मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। देखो यहाँ पे एक इन्होंने दे रखा है, देखो ये देखो ये कहाँ मिलेगा पता है, ये देखो ऊपर पढ़ो, ये आ, इसी सामर डॉट ए सी पे ही बुलेटिन में जब नीचे जाओगे, जो मैं आपको दिखा रहा था उसी में देखो नीचे यहाँ पे पूरे सर्टिफिकेट दे रखे हैं, पूरे सर्टिफिकेट। अगर आपके पास वो सर्टिफिकेट नहीं है तो ये सर्टिफिकेट यहाँ से आप प्रिंट आउट कराओगे, इसको फिलअप करोगे, नीचे जिसका जिसका सिग्नेचर करने के लिए बोला है उससे जाकर कराओ। जैसे यहाँ पे लिखा है ना सिग्नेचर, थंब इंप्रेशन, पर्सन, हाँ डिसेबल सर्टिफिकेट इशू। फिर हो सकता है कि आपको डॉक्टर से भी मिलना पड़े, मतलब जो भी जिस पता नहीं है ना कि आप कौन सा बनवाना चाहते हो। जैसे मेडिकल वाला है तो सीएमओ साइन कराना पड़ेगा, ईडब्ल्यूएस का है तो आपको डीएम बंगला जाके वो, क्या बोलते हैं डीएम ऑफिस से बनवाना पड़ेगा। तो ये पूरा यहाँ से निकलवाओगे, ये हर किसी की रिक्वायरमेंट नहीं है, ध्यान देना। जो जनरल से बच्चा है उसको कुछ नहीं करना, अपना फॉर्म फिलअप करो, बात खत्म करो। लेकिन जिसके पास सर्टिफिकेट नहीं उनके लिए मैं बता रहा हूँ, यहीं पे कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक है। हम लोग फिर से आते हैं अपने फॉर्म पे, ये हो गया। और यहाँ पे बीपीएल यानी जो बहुत गरीब है, जो बीपीएल जो होते हैं बिलो पॉवर्टी लाइन, तो उनका सर्टिफिकेट अगर यहाँ पे है तो वो यहाँ पे अपलोड करेंगे। अदरवाइज फिर से मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ से जाके उसको बनवा के भी आप लोग इस वाले फॉर्मेट में देखो, कोई ना कहीं बीपीएल का भी फॉर्मेट दिया होगा, उसको निकलवा के जाके अपने तहसील पे या फिर जहाँ पे बनता है उसको बात कर लेना, वहां से बनवा लेना, ठीक है। और इस वीडियो के में कमेंट करना, कोई प्रॉब्लम आता है तो कमेंट करना। आज ही नहीं है कि जान प्राण दे के फॉर्म भरना है, फॉर्म की लास्ट डेट में भी दस पंद्रह दिन है, आराम से फॉर्म को समझो, फिलअप करो। और मैं अभी जो वीडियोज बना रहा हूँ वो मैं यूनिवर्सिटी लेवल पे आपको समझा रहा हूँ, यूनिवर्सिटी लेवल पे समझा रहा हूँ कि कौन सी यूनिवर्सिटी में कौन सा हम्म कौन सा, जैसे अभी मैं ओपन करके दिखा भी देता हूँ आपको यूट्यूब पे कि मेरे कैसे वीडियो जिसमें जा रहे हैं। जैसे कि देखो अभी मैंने ये, ये वीडियो डाला ना, CUET Form भरने से पहले ये बात जरूर जान लें, ये, ये वाला वीडियो भी गया, इस वीडियो को भी देख लेना एक बार। तो इस तरीके के मैंने BHU Pathshala पे, अभी मैं होम पेज पे चल
Are you writing CUET?
लो, हाँ, जो अब आजकल तो हर कोई सीयूईटी की प्रिपरेशन करा रहे हैं। देखो यहाँ से मैं होम पेज पे जा रहा हूँ। आजकल तो बड़ी बड़ी कोचिंगें भी आ गई हैं भाई सीयूईटी में, लेकिन भाई उनकी फीस भी तो है सोलह हजार सत्रह। देखो ये देखो मैंने देखो यहाँ पे हर एक यूनिवर्सिटी के, जैसे मैं देखो अभी BHU को टारगेट करा हूँ तो BHU बी कॉम, हाँ फिर नीचे जाके देखोगे तो मेरे यहाँ पे देखो और वीडियोस देखो, BHU B A L L B, BHU B A arts and social, देख रहे हो मैंने बनाया है ना BHU बी एड। तो इस तरीके से मैं हर एक यूनिवर्सिटी का भी ले आ रहा हूँ। हर एक वीडियो को देखने के बाद फॉर्म आराम से अब अब जाके फॉर्म फिलअप कर सकते हो, ठीक है। रजिस्ट्रेशन एटलीस्ट कर लो, बाकी कोर्स वगैरह डिटेलिंग जो है धीरे धीरे अपना ऐड करना, फॉर्म फिलअप कर लेना, कॉमेंट करना अगर कुछ नहीं समझ में आएगा तो। और इस वीडियो को शेयर भी कर देना, अपने स्टेटस पे लगा देना। कोई प्रॉब्लम होता है तो कॉमेंट जरूर करना, फॉर्म में गलती मत करना। मैं आप ही के लिए हूं जिंदा, ठीक है। तो भरसक पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी मदद की जाए। ओके, हर हर महादेव, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। मुस्कुराना बिल्कुल ना भूले। Subscribe this channel, like this video, share this video. Bye bye. और हाँ, किसी को भी अगर सीयूईटी की प्रिपरेशन करनी है BHU Pathshala पे तो बेशक वो डिस्क्रिप्शन में एक नंबर है, उस पर कॉल करके आप इंक्वायरी कर सकते हो, कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। हमारे यहाँ कोर्स रन कर रही है। Bye bye.